हेलो my YouTube family, तो कैसे हैं आप लोग? I hope आप लोग अच्छे होंगे। तो देख सकते हैं आज हम लेके आए हैं बहुत ही कम इंग्रेडिएंट में बनने वाला ये चटपटा snacks Recepi potato roll, जो कि खाने में तो टेस्टी है ही और बनाना भी बहुत आसान है। बच्चों को आप ये लंच में, टिफ़िन में, स्नैक्स में देख सकते हैं, बच्चे खुश हो जाएंगे। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं बिना लेट किए। तो लेना है सबसे पहले आपको एक बाउल, उसमें आप डाल दो Maida. मैंने यहाँ लगभग डेढ़ सौ ग्राम के अप्रॉक्स Maida लिया है, आप कम ज़्यादा अपने अकॉर्डिंग कर सकते हो। फिर इसमें हम डालेंगे टेस्ट अकॉर्डिंग नमक और Ajwain और Mangrail. इसको हाथों से अच्छे से क्रश करके मैंने ऐड करा है। फिर इसमें डालेंगे हम रिफाइन ऑयल या बटर या घी, कुछ भी आप यूज़ कर सकते हो मोइन के लिए। और उसके बाद आप इसमें पानी ऐड करके हल्के हल्के थोड़ा थोड़ा पानी ऐड करना है आपको। और समोसे का जैसा Dough बनता है ना आटे का, वैसा ही Dough आपको बना के टाइटली इसको Dough बनाना है। और जब ये Dough बन जाए, ज़्यादा पानी या ज़्यादा गीला नहीं करना है आपको आटे को। और ये देखो आटा जब अच्छे से गूंथ जाता है ना तो इसका सबसे बड़ा निशानी होता है कि वो बिल्कुल भी बर्तन में लगते नहीं हैं। बिल्कुल अच्छे से ये बन के तैयार है आटा। और इसे अब हम गीले कपड़े से दस मिनट के लिए रेस्ट पे रखेंगे। तब तक इधर हम तैयार करेंगे आलू। तो उसके लिए मैंने एक फिर से बाउल लिया है, उसमें उबले हुए आलू को ग्रेट करा है। आप चाहो तो मैशर के हेल्प से अच्छे से इसे मैश कर सकते हो, लेकिन उसमें गुठलियाँ रहने की चांसेस होती है, इसलिए मैंने ग्रेटर का यूज़ करा है ताकि इसमें एक भी गुठलियाँ ना हो। फिर उसमें ऐड करा है टेस्ट अकॉर्डिंग नमक, हल्दी पाउडर, मिर्ची पाउडर, धनिया पाउडर, Garam Masala और टेस्ट के लिए Chaat Masala. फिर डाला है बारीक कटे हुए धनिया पत्ता और हरी मिर्च। आपको जितना तीखा खाना पसंद हो आप अपने अकॉर्डिंग यूज़ कर सकते हो। और इसे अच्छे से हाथों से मैश करके आपको आलू तैयार कर लेना है। उसके बाद क्या, ये देखो हमारा आलू बनके बिल्कुल तैयार है बनने के लिए। और उसके बाद देखते हैं हमारे आटे का पोजीशन। तो ये दस मिनट के बाद आटा बहुत अच्छे से सॉफ्ट हो चुका है। अब इसमें से हम छोटे छोटे लोई काट लेंगे बॉल्स के शेप में। उसके बाद इसे बिल्कुल पतला बेलना है, जैसे समोसे के लिए आप बेलते हो या जैसे चपाती आप बेलते हो वैसे ही बिल्कुल जितना पतला हो सके उतना पतला आप इसे बेल लो। अगर ये बेलन में चिपके या बोर्ड पे चिपके तो आप इस पर हल्का आटा स्प्रिंकल कर सकते हो। और इसे अच्छे से रोल कर लेना है। और फिर बीच में एक रख दो कटोरी और उसके साइड साइड जो हमने ये आलू बना के तैयार करा था, ये आलू को हम अच्छे से चम्मच की हेल्प से या आप हाथों की हेल्प से भी अच्छे से स्प्रेड कर दो। एक एक कोने में एक एक इंच जगह खाली नहीं देनी चाहिए, पूरे आलू से अच्छे से कवर कर दो। और उसके बाद ये कटोरी आपको हटानी है और इसे इस तरीके से आपको काट लेना है। आप जितने चाहो उतने पतले, जितने चाहो उतने बड़े कर सकते हो। मैंने ना ज़्यादा बड़ा ना ज़्यादा पतला काटा है, देख सकते हो। मैंने एक चपाती में लगभग आठ बार काटे हैं, आठ पीसेस बनाए हैं इसके।
और उसके बाद जब ये कट जाए तब आप इसे बस रोल कर दो, आपको कुछ भी नहीं करना, ये बहुत ईजिली चिपक जाते हैं। अगर आपको लगे कि ये खुल जाएंगे तो आप इसमें थोड़ा सा पानी किनारे पर डाल के आप चिपका सकते हो, लेकिन ये ऐसे ही देखो मैंने रोल करा, हल्का हाथों से दबा के चिपका दिया है। और सारे पोटैटो रोल्स को इसी तरीके से हम रोल करके तैयार कर लेंगे। और फिर लेना है आपको एक कढ़ाई, उसमें गरम करनी है आपको तेल। और जब तेल गरम हो जाए तब आपको उसमें एक एक करके डालना है और क्रिस्पी क्रिस्पी होने तक फ्राई करना है। तो ये देखो हमारे सारे Potato roll बनके तैयार हैं और इधर हमारा तेल भी गर्म है तो मैंने डाल दिया है। और ये मीडियम टू लो फ्लेम पे आपको पकाना है, हाई फ्लेम पे नहीं पकाना है आपको। तो इसे अच्छे से मीडियम टू लो फ्लेम पे आपको पका लेना है और ये बहुत ही क्रिस्पी गोल्डन ब्राउन सुनहरे कलर के दिखने लगेंगे, तब आपको इन्हें निकाल लेना है। और फिर आपको गर्मा गर्म सर्व करना है किसी भी फेवरेट चटनी के साथ। मैंने यहाँ टोमेटो सॉस का यूज़ करा है, आपके पास धनिया पत्ते की चटनी, इमली की खट्टी मीठी चटनी, कोई भी चटनी के साथ आप इसे सर्व करो और एंजॉय करो। बहुत अमेजिंग रेसिपी है, एक बार ट्राई करना तो बनता है। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय। नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दो, खाओ पियो खुश रहो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, bye bye, take care, subscribe.